कैसे हो दोस्तों, सॉफ्टवेयर सॉल्यूशन में आप सभी का तहे दिल से स्वागत है। दोस्तों अगर आप ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं या फिर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो रिक्वेस्ट करता हूं कि जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कर लीजिए और नोटिफिकेशन आइकॉन पे क्लिक कर लीजिए। दोस्तों आपके लिए एक नया अपडेट लेके आया हूं और वो नया अपडेट है Fino Payment Bank के रिगार्डिंग। सही सुना, Fino Payment Bank के रिगार्डिंग। और साथ साथ मैं आपको International Money Transfer के बारे में भी पूरी जानकारी बताने वाला हूँ, तो ये वीडियो एंड तक जरूर देखना। दोस्तों Fino Payment Bank के रिगार्डिंग नया अपडेट ये है कि हाल ही में रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने Fino Payment Bank को मनी ट्रांसफर सर्विस स्कीम्स के अंतर्गत International Money Transfer करने के लिए अप्रूवल दे दिया है। मतलब अब Fino Payment Bank inward remittance services दे सकती है। इसका सिंपल सा मतलब ये बनता है कि फिनो मर्चेंट आउटसाइड कंट्री से भी पैसा ले सकते हैं। दोस्तों आरबीआई ने इंडिया से आउटसाइड कंट्री में मनी ट्रांसफर करने के लिए Fino Payment Bank को अप्रूवल नहीं दिया है, इनवर्ड रेमिटेंस सर्विसेज को ही अप्रूवल दिया है और जल्दी ही इसका लाभ फिनो पेमेंट मर्चेंट को मिल सकता है, क्योंकि Fino Payment Bank के एमडी एंड सीईओ ऋषि गुप्ता ने भी अपने स्टेटमेंट में ये बात बताई है। दोस्तों अगर आप अभी तक फिनो मर्चेंट नहीं बने हैं तो जल्दी से फिनो के मर्चेंट्स आप बन जाइए, क्योंकि भविष्य में आपको ये सर्विसेज जरूर मिलने वाली है। फिनो पेमेंट मर्चेंट बनने की लिंक ये वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी देके रखी है, लिंक पे जाके आप वहां से Fino payment merchant ID create कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों जब आउटसाइड कंट्री से इंडिया में पैसा ट्रांसफर होगा, जब ये इनवर्ड रेमिटेंस ट्रांजैक्शन होगा, आपको यहाँ पे कुछ बातों को समझना जरूरी है। दोस्तों आउटसाइड कंट्री से जिसके जरिए पैसा इंडिया में भेजा जाएगा उसको बोला जाता है ओवरसीज प्रिंसिपल, और इंडिया में जो आउटसाइड कंट्री का पैसा कलेक्ट करेगा उसको बोला जाता है इंडियन एजेंट। दोस्तों यहाँ पे ओवरसीज प्रिंसिपल हो या फिर अपना इंडियन एजेंट हो, ये दोनों को इंटरनेशनल रेमिटेंस करने के लिए अपने अपने सेंट्रल बैंक से और गवर्नमेंट से लाइसेंस और ऑथोराइजेशन लेना होता है। जैसे अभी Fino Payment Bank को ये ऑथोराइजेशन मिला है कि वो इनवर्ड रेमिटेंस सर्विसेज अपने मेंबर्स को दे सकते हैं। तो दोस्तों चलो देखते हैं ये मनी ट्रांसफर सर्विस स्कीम्स के अंतर्गत कौन से रेमिटेंस ट्रांजैक्शंस करना अलाउ है और कौन से रेमिटेंस ट्रांजैक्शन करना अलाउ नहीं है। तो पहले हम अलाउ ट्रांजैक्शन के बारे में बात कर लेते हैं। तो पहला ट्रांजैक्शन ये है कि अगर हमारे इंडियन फैमिली में से जो एनआरआई है और वो एनआरआई आउटसाइड कंट्री में एम्प्लॉयमेंट करने के लिए जाता है और वो अपनी फैमिली को फैमिली मेंटेनेंस के लिए वो मेंबर आउटसाइड कंट्री से इंडिया में अगर पैसे सेंड करता है यानी कि भेजता है, तो ये ट्रांजैक्शन यहाँ पे अलाउ है। दूसरा ट्रांजैक्शन ये है कि अगर कोई फॉरेन टूरिस्ट इंडिया में विजिट करता है, अगर उसको इंडिया में पैसे की जरूरत पड़ती है यानी कि रिक्वायरमेंट पड़ती है, तो वो फॉरेन टूरिस्ट ये स्कीम के अंतर्गत आउटसाइड कंट्री से ओवरसीज प्रिंसिपल के जरिए इंडिया में पैसे मंगा सकता है। तो दोस्तों मनी ट्रांसफर सर्विस स्कीम में सिर्फ ये दो ट्रांजैक्शन ही अलाउ है, इसके अलावा दूसरे कोई भी ट्रांजैक्शन आप करेंगे तो वो ट्रांजैक्शन अलाउ नहीं किया है। चलो देखते हैं कि यहाँ पे कितने अमाउंट का ट्रांजैक्शन यहाँ पे अलाउ किया गया है। यहाँ पे एक बार में ढाई हजार यूएस डॉलर का ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो और साल में थर्टी रेमिटेंस ट्रांजैक्शन आप कर सकते हो। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले नए अपडेट के साथ। I hope कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। और भी नए अपडेट्स के लिए आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और नोटिफिकेशन आइकॉन पे क्लिक कर लीजिएगा। धन्यवाद।